है गाईज टेक हिस्ट्री की पहले एपिसोड में आपका स्वागत है इस सीरीज में मैं टेक्नोटी की पीछे की कहाने आप लोग से साथ सेयर करता हूँ और आज का हमारा टॉपिक है जावास्क्रिप तो जावास्क्रिप्ट को ब्रेंडेन एज ने बनाया था 1995 में जब वो नेट्सक्रिप कम्मिनिकेसिं के साथ काम करते थे जिन लोगों को नहीं पता नेट्सक्रिप उन दिनों में सबसे पॉपुलर वेब ब्रहस था 1995 में जब विंडोस में इंटरनेट एक्स्प्रेयर तब वो जावा लैंग्विज पे डेवलब कर देते तब जावा बहुत ही पॉपुलर एक लैंग्विज था शौप्टेर को डेवलब करने के लिए बट उसका इम वेबसाट्सक्रिप्ट की तुल्ला में बहुत कमचीती उपलग थी इसलिए जावा स्क्रिप को डेवलोब परिटर गया था उसके पाद उज्रोंस बाले भी हूप कहां रहने वाले थे बना लेते इसलिए पिक हmy तुल्सक्रिप बनाले थह इसका नाम फिश्रीप इसलीए रहा गया क्योंकि जावा स्कीप राखते तो एक नाम का दो लैंग्वेज ओ जाता और ट्रेड मार्क की भी इसु आ जाती जैस्क्रिट की फर्स्ट भर्सें 1996 में अगस्ट में रिलीस किया गया था और इसको इंटरेन एक्स्पियर 3 में इंप्लिमेंट कर दिया गया था इसके बाद नेट्सक्रिप में 1996 में अपना जानाट्य जैस्क्रिप इंचिन स्पाइड़मं की लांच किया जो की अभी Boston में काम करती है जाच्प्रेस्क्रिप को पब्लीकले रिलीस करने के बास एक्मा नाम की एक कंपणी और आई 공nen की आई जावी जावा किट को डेवलेप करने के लिए 1996 में देच्णमक। कऱी उसी के करण जावास्कृिट को एकमा स्कृव्ण नाम दिया गया वैसे तो एकमा स्कृप्रिंबें जावास्कृप स्थी सेम ही है एकमा स्कृप्रीप कीर्षण सी Probable नए features थे जो कि publicly बहुत ही ज्यादा successful हुआ क्योंकि इसमें regular expression, do while, block, try and catch block, string and array के लिए बहुत सारे नए features यहां पे develop किया गया था Agma script 3 1999 में December में release किया गया इसके बाद 2000 में Netscape Navigator की version 6 आया जिसमें Agma script 3 को implement किया गया इसके ठीक जेर साल बाद market में firefox आया जो कि Netscape Navigator पे बेस्ट था यह भी Agma script 3 को support करता था इसी के साथ internet explorer भी Agma script 3 को implement कर दिये Agma script 3 के success के बाद सुरू हुआ Agma script 4 को develop करना यहां पे developers दो हिस्सों में बाढ़ गये पहला हिसा यह बोर रहे थे कि इसमें बहुत सारे और नए features एड करते और इसको सबसे strong language बनाया जाए अधर साइट की जो developers थे वो Agma script 4 की complexity के कारण releasing date पीछे कर रहे थे जब Agma script की development बंद हो गई तब Adobe Microsoft जैसी company JavaScript की अपनी version निकल रहे थे जैसे की Adobe ने Agma script और Microsoft ने JScript.net बनाया था ऐसे करते करते Agma script 4 को develop करने में और पब्लिक समरने में आर्ट सर गुजर गये Agma script 4 E4X extension के साथ आया था Agma script 4 Spider-Man की JavaScript engine में use किया गया लोगों के इसको use ना करने के करण Agma script 4 एक बहुत ही failure सबित हुआ Agma script 4 के failure के बाद 2008 में Agma script 5 की development में काम करने चालू हुआ Developers ने ES4 की सारी idea को नजर अंदर्स करते हुए Agma script 3 को अपना base बनाया Agma script 5 में class, object, getters, setters, JSON जैसे बहुत सरे extra functionality एड़ किया गया Agma script 5 2014 में release किया गया Agma script 5 भी बहुत सस्कुषू हुआ इसके बाद Agma हर साल Agma script की नई version निकाल रहा था जैसे कि 2015 में Agma script 6, 2016 में Agma script 7 ऐसे ही अगर आपने Agma script 6 में काम किया होगा तो आपको पता होगा कि इसमें नए-ने modern approach काम में आता है जैसे कि Fat Air of Function Filter ऐसे ही यह है जान्नी JavaScript की जिससे आज JavaScript इतना popular हुआ है I hope आपको जावा script की information पसंद आई होगी अगर आया है तो वीडियो को एक like जरूर कीजिए और next वीडियो में कौन सी technology या फिक कौन सी language या फिक कौन सी framework पे वीडियो होना चाहिए यह please comment कीजिए So मीलता है next video